नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप सब? स्वागत है आप सबका, मैं हूं बुक लवर और आप देख रहे हो Jaipur booktuber. और यहाँ आपको मिलती हैं बुक से रिलेटेड हर तरह की वीडियोस, वो भी हर मंडे, थर्सडे और सैटरडे को। और आज मैं हाजिर हूँ अपनी उसी सीरीज़ को कंटिन्यू करने के लिए जो अपन अब तक करते चले आ रहे थे। सीरीज़ का नाम है द साइलेंट पेशेंट। ये एक बुक है the silent patient, one of the best book written by Alex Michaelides, और ये काफ़ी थ्रिलर सस्पेंस से रिलेटेड बुक है। और अब तक हमने जितनी भी स्टोरी देखी है उसके अंदर ये है कि एक लेडी है जिसने अपने हस्बैंड को मार दिया है, ऐसा सब उस पर चार्ज लगा रहे हैं बिकॉज उसकी डेड बॉडी के पास वो मिली थी और जो गन से उसके हस्बैंड की डेथ हुई उसके ऊपर फिंगरप्रिंट्स भी उसी के थे। अब वो जो लेडी है जिसने अपने हस्बैंड का मर्डर करा था, एटलीस्ट एक्यूज्ड वो इसी चार्ज से है, तो उसको एक फैसिलिटी में रखा गया है और उस फैसिलिटी को रिसेंटली ज्वाइन करा है एक साइकोथेरेपिस्ट थियो फेबर ने, और वो जैसे जैसे करके उसके केस को हैंडल कर रहे हैं, एलिसिया के मेंटल केस को। और वो उससे राज बुलवाना चाहते हैं कि आखिर ऐसा क्या हुआ कि वो चुप क्यों है। उस दिन के बाद से वो कभी कुछ बोली ही नहीं है जब से उसके हस्बैंड की डेथ हुई है, तो ऐसा क्या हुआ, वो चुप क्यों है, इस तरह की बातें अपन इसको इस बुक में देखने को मिलेंगी। और आप चाहो तो इससे पहले के वीडियोस मेरे देख सकते हो, ये अपना शायद फोर्थ या फिफ्थ वीडियो होने वाला है, तो आप इससे पहले की स्टोरी जानना चाहते हो फुल डिटेल में तो आप वो देख सकते हो। ज़्यादा नहीं, पाँच दस मिनट की वीडियो है छोटी छोटी, because and then there were none वाली जो थी उसके अंदर काफ़ी ज़्यादा you know लेंथ ही हो गई थी, तो शायद इस वजह से उस पर इतने व्यूज़ नहीं है, तो आई थिंक सो कि शायद थोड़ा छोटा रिकॉर्ड करना चाहिए वीडियो को, इसलिए मैं ये बहुत ज़्यादा छोटे छोटे पार्ट्स में रिकॉर्ड करने वाला हूँ। ठीक है, तो चलो बिना देर के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। मैं मिसेस रॉथ के लिविंग रूम में एंटर कर चुका था। उनके सोफे पे मैं फिर से उसी साइड आर्म के पास जाके बैठ गया जहाँ मैं तब बैठा करता था जब मैं मिसेस रॉथ के पास पहले थेरेपी सेशंस लेने के लिए आया करता था। आज भी वो सोफ़ा मुझे उनके घर में सबसे आरामदायक जगह लगा करती थी। मैंने उन्हें शुरू से शुरू करके पूरी बात बताई, कैसे मैं फिर से उस मैरिजुआना के जंजाल में फंस चुका हूँ, कैसे कैथरीन ने मुझे धोखा दिया, कैसे मुझे उसके सच के बारे में पता चला और ये हाथ में चोट मुझे कैसे लगी और इस वक्त मैं कैसा फील कर रहा हूँ। मैंने सारी बात उन्हें बता दी और पूरी बात सुनने के बाद उनके हाव भाव कुछ बदलने लगे। मैं एक सांस में पूरी बात उन्हें बताता जा रहा था बिना रुके हुए, और मुझे होश ही नहीं रहा कि कब मेरी आंखों से आंसू बहने लगे। फिर रॉथ और मिस्टर थियो फेबर के बीच एक बहुत लंबी बातचीत होती है। मिसेस रॉथ एक तरह का थेरेपी सेशन परफॉर्म करती हैं थियो पर ताकि वो शांत हो जाए, और ऐसा ही होता है। थियो वापस घर आने के लिए बस लेता है।
और सीट पर बैठा बैठा वो बस कैथरीन के बारे में ही सोच रहा था और फिर वो फैसला लेता है कि वो घर जाकर कैथरीन से अलग हो जाएगा। जब मैं घर पहुंचा तो कैथरीन घर पर ही थी। इससे पहले मैं उसे कुछ कह पाता, वो मुझ पर टूट पड़ी। उसने मुझसे टूटे हुए कांच के टुकड़ों के बारे में पूछा कि आखिर ये सब क्या है थियो, ये क्या हो रहा है यहाँ पर? वह ऐसा जता रही थी कि जैसे सारी गलती मेरी ही है, मैं गलत हूँ। मैंने उसे सफाई देना ठीक नहीं समझा। मैं चुपचाप उस अपनी गलती मानी और सोने के लिए चला गया। मैंने उसे कहा कि मैं बहुत थक रहा हूँ, हम कल बात करेंगे। उसके बाद मैं चुपचाप सोने चला गया। लेकिन रात कैथरीन को देखते देखते ही कट गई मेरी तो। मुझे समझ नहीं आ रहा था कि जिस कैथरीन से मैं प्यार करता था वो इतनी बदल कैसे गई। इसके लिए मेरे माँ बाप शायद सही कहा करते थे। उन्होंने मुझसे कहा था कि ये तुम्हारे लिए ठीक नहीं है और आज शादी के इतने साल बाद मुझे इस बात का एहसास हो रहा है। अगली सुबह सब नॉर्मल सा रहा, लेकिन मैं अपना मन बचा चुका था कि मैं कैथरीन को अपनी लाइफ से ऐसे नहीं जाने दूंगा। मिसेस रॉथ गलत हो सकती है, शायद कैथरीन अपनी गलती मान ले और मेरे पास वापस आ जाए। आखिर रात भर कैथरीन की वजह से जो सेशन मुझे मिसेस रॉथ के साथ लेना पड़ा था वो नाकाम हो रहा था। आखिर मिसेस रॉथ का क्या है, वो तो अकेली रहती हैं। मैं अकेले नहीं रह सकता। मेरे लिए कैथरीन सब कुछ है, मैं उसी के साथ रहूंगा। अब मैं अपना मन बना चुका था। अगले दिन मैंने फैसिलिटी पहुंचते ही ल्यूरी को सबसे पहले सभी लोगों को इकट्ठा करने के लिए कहा, खासतौर पे मरीजों को। ल्यूरी को थोड़ा अजीब सा लगने लगा। उन्होंने पूछा, क्या हुआ, कुछ खास बात है क्या? तो मैंने उसे बताया, नहीं, मुझे बस सब पेशेंट से जान पहचान बढ़ानी है और कोई बात नहीं है। लेकिन ये झूठ था। मैं खास तौर पे एलिफ से मिलना चाहता था। एलिफ पूल खेल रही थी। मैं उसके पास एक दोस्त की हैसियत से गया, लेकिन वो बात करने से कतरा रही थी। मैंने उससे कहा कि क्या मैं भी तुम्हारे साथ एक मैच खेल लूँ? उसने कहा, नहीं, ये मेरे खेलने का समय है। मैंने कहा, चलो कम ऑन, मान भी जाओ, हम दो लोग एक साथ खेल सकते हैं। तो उसने कहा, अपनी स्टिक लेके आओ, मैं तुम्हें अपनी स्टिक नहीं देने वाली। अब वहाँ पे एक स्टिक वो पहले ही तोड़ के दूसरे लोगों उससे घायल कर चुकी थी, तो पूल खेलने के लिए सिर्फ एक ही स्टिक थी और अब मैं उससे नहीं खेल सकता था। तो मैंने सोचा कि क्यों ना बातों में वक्त गंवाने की बजाय सीधे मुद्दे पर आया जाए। मैंने उससे सीधे मतलब की बात करी। मैंने उससे पूछा, जब एलिसिया यहाँ नई नई आई थी तो तुम्हारी और उसके बीच में एक घमासान लड़ाई हुई थी और उस लड़ाई में उसने तुम्हें लगभग मार ही दिया था, तो क्या तुम मुझे बता सकती हो कि ये लड़ाई किस लिए हुई थी? उसने मुझे बताया। मैंने उससे पूछा था कि क्या तुम्हारा पति मरना डिजर्व करता है, तुम्हें कैसा लगा उसे मार के, और तुमने वो गन क्यों चुनी, तुम उसे थोड़ी दर्दनाक मौत भी दे सकती थी। मैं तो उससे बस इसी तरह के सवाल पूछ रही थी और उस पागल ने मुझ पर हमला कर दिया।
लेकिन अब हमारे बीच सब ठीक है। वो और मैं अब बहुत अच्छे दोस्त हैं। मैं उससे बात कर ही रहा था कि तभी मेरा फ़ोन बज गया। ये कॉल था गैब्रियल के भाई मैक्स का। मैंने उससे बात करने के लिए एक मीटिंग फिक्स करी, लेकिन इससे पहले मैं उससे एड्रेस पूछता उसने कॉल कट कर दिया। मैं जैसे तैसे पता पूछते मैक्स के ऑफिस तक पहुंचा। रिसेप्शन पर थोड़ी देर वेट करने के बाद मैक्स ने मुझे अंदर बुलाया। मैक्स की टेबल पर गैब्रियल की एक फ़ोटो रखी हुई थी। उसकी फ़ोटो को देख के मैं इन दोनों को साफ साफ कंपेयर कर सकता था। ना मैक्स गैब्रियल जैसा था और ना ही गैब्रियल मैक्स के जैसा। गैब्रियल एक सुंदर सुडोल शरीर वाला व्यक्ति था, चार्मिंग फेस, शार्प जॉलाइन और लंबे सुनहरे बाल। लेकिन जो दूसरी जगह मैक्स था वो बिल्कुल भी ऐसा नहीं था। उसके बाल उड़े हुए थे और शक्ल गोलू मोलू जैसी थी। मैक्स के बारे में एक और बात मुझे थोड़ी अजीब लगी। अगर वो गैब्रियल का भाई है तो थोड़ा बहुत उसके जैसा लगना चाहिए था। उसका पूरा ऑफिस का डेकोरेटिंग स्टाइल, पूरे उसके कपड़े पहनने का स्टाइल, काम करने का तरीका, एज अ साइकोथेरेपिस्ट होने के नाते मैंने एक नज़र में ही भाप लिया था और मुझे यहाँ कुछ गड़बड़ होने की भनक पहले ही लग चुकी थी। मैंने सबसे पहले उससे ये सवाल पूछा कि आपके आपके भाई के साथ बॉन्डिंग कैसी थी? मैं अपने भाई को बहुत चाहता था, हालांकि वो मेरा सगा भाई नहीं था, लेकिन उससे कम भी नहीं था। मेरे माँ बाप को पहले लगता था कि उन्हें बच्चा नहीं करना चाहिए, इसलिए उन्होंने मुझे गोद ले लिया। लेकिन उसके बाद उनका विचार बदल गया और जाहिर सी बात है फिर उनको गैब्रियल हुआ। गैब्रियल छोटा भाई था लेकिन सौतेला, या फिर उससे अलग तुम चाहो तो कह सकते हो। मेरा अगला सवाल एलिसिया और मैक्स के बारे में था। तुम दोनों के बीच में संबंध कैसे थे? क्या तुम पसंद करते थे एलिसिया को? पहले तो वो झूठ बोलता है, लेकिन मैंने उसका झूठ तुरंत पकड़ लिया तो वो सच कहने पर मजबूर हो गया। उसने बताया कि एलिसिया पागल थी, वो कभी खुद को मारने की कोशिश करती तो कभी गैब्रियल को मारने की धमकी देती। एलिसिया ने उसके फादर की डेथ के बाद सुसाइड अटेम्प्ट्स भी करे थे। हमारी इस बारे में और कुछ बात होती इससे पहले ही उसकी रिसेप्शनिस्ट तानिया अंदर आती है और उसे काम जल्दी ख़त्म करने को कहती है। उसके बाहर चले जाने पर मैक्स मुझे बताता है कि गैब्रियल की मौत के बाद हम दोनों ने शादी कर ली। उसने ही इस सदमे से निकलने में मेरी मदद करी थी। मैंने एलिसिया का केस सिर्फ इसलिए हाथों में लिया क्योंकि आज अगर गैब्रियल जिंदा होता तो वो भी यही चाहता। इतना कहकर उसने मुझे जाने के लिए कहा। मैं बाहर आया और मैंने तानिया के हाथ पर एक बड़ी सी अंगूठी देखी। तानिया ने मुझे बताया, अगर तुम एलिसिया के बारे में कुछ भी और जानना चाहते हो तो उसके कज़न से मिलो, पॉल पॉल रोज, वो तुम्हें कैम्ब्रिज में मिलेगा। इससे पहले कि तानिया कुछ और बोलती, मैक्स वहां आ गया और तानिया ने तुरंत बात बदल दी। उसके चेहरे पर डर और नर्वसनेस साफ झलक रही थी, पर मैक्स के आ जाने पर उसने ऐसा क्यों करा मुझे कुछ समझ नहीं आया। तो बस आज के लिए इतना ही। अब मैं आपसे मिलूंगा एक नई वीडियो में। तब तक के लिए be safe, stay healthy and keep reading. Bye.